गाना कई लोग गाते हैं, लेकिन महिलाओं से जुड़े मुद्दों को बताना अपने आप में कुछ अलग काम है। इस तरह के जागरूक करने वाले अभियान की कौन सराहना नहीं करेगा। इस बैंड ने कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक धूम मचा रखी है। अब तक ये बैंड 550 परफॉर्मेंस कर चुका है। दरअसल इस बैंड की परफॉर्मेंस के अलावा इसके गीत और बैंड का पहनावा इसे सभी बैंड से अलग दिखाता है।
भारत का पहला मिशन रॉक बैंड है जो महिलाओं के और बच्चियों के जो है जो सामाजिक मुद्दे हैं, जो बहुत सारी ऐसी परंपराएं हैं जिनको तोड़ना है, कुछ ऐसे अंधविश्वास जिनको तोड़ना है, उसकी लड़ाई लड़ रहा है ये बैंड। ये भारत का पहला मिशन रॉक बैंड है और ये महिलाओं से और बेटियों से जुड़े मुद्दे और साथ जो भी सामाजिक ऐसे मुद्दे हैं जिन पे आवाज़ उठानी चाहिए, हम अपने गीतों के माध्यम से उठाते हैं। 2010 से इस यात्रा को शुरू किया है और अभी तक जो है इस यात्रा में हम चलते जा रहे हैं। ये सारे बैंड मेंबर्स जो है वो एक मजबूत कड़ी है इस बैंड की और अभी तक मुझे लगता है भारत के अलग अलग स्टेट्स में जा कर के हम लोगों ने जो भी 550 शोज़ किए हैं और इवन जो अगर कहा जाए तो भारत के बाहर भी बैंड को रिकग्नाइज़ किया गया है। हमारे कामों को लोग, हमें प्रोत्साहन उनसे मिलता है जब हमें हमारे काम के लिए प्रशंसा मिलती है और आपके चैनल के माध्यम से हम बहुत लोगों तक पहुंचेंगे और उनका भी अप्रिसिएशन मिलेगा और हमारा हौसला बुलंद होगा।
अभी इसमें जो सॉन्ग्स प्ले हुए एक बार उनकी ब्रीफ डिटेल दे सकते हैं, क्योंकि 3 सॉन्ग्स थे, तीनों का क्या मैसेज था सोसाइटी के लिए?
जी, ये सारे गीत जो हैं वो एक आम लड़की, एक आम महिला जो भी समाज में पूरे दिन में दिनचर्या हो जो उसकी, जो उसमें झेलती है, जो जिनसे जूझती है, जिनसे लड़ाई लड़ती है, जो उसके और एक हर एक लड़की, हर एक महिला से जुड़ा हुआ हर एक गीत होता है। जितने भी लिरिक्स हैं वो जो हम अपनी ज़िंदगी में या बैंड के जितने भी मेंबर्स हैं, निहारिका, मेघना, सौभाग्या, पूर्वी, सभी हम जो भी अपनी लड़ाई बाहर लड़ रहे हैं सोसाइटी में, उनसे जुड़े हुए मुद्दे कोई ना कोई अपना एक सवाल लेकर के आता है, फिर वो एक गीत बन जाता है।
साड़ी एक ऐसा पहनावा है जो भारतीय महिलाओं की पहचान है। इस बैंड का संचालन सन 2010 से शुरू हुआ और अब तक 50 से ज्यादा शहरों में ये बैंड अपनी परफॉर्मेंस दे चुका है। बैंड के सभी सदस्यों ने बताया कि इस बैंड से जुड़कर हमें बहुत खुशी मिलती है, क्योंकि इस बैंड में रहकर हमें समाज और महिलाओं से जुड़े मुद्दों पर परफॉर्म करने का मौका मिलता है।
मेरी ज़िंदगी फीमेल रॉक बैंड, जो कि सिर्फ एक रॉक बैंड नहीं है बल्कि एक मिशन रॉक बैंड है, और हम ये मानते हैं, बड़े गर्व के साथ कहते हैं कि ये भारत का पहला ऐसा अपने आप में अनोखा बैंड है जिससे मैं सन 2015 से जुड़ी। और पहली ही मुलाकात में मुझे ये समझ में आ गया कि संगीत मेरी सबसे बड़ी प्रेरणा रही है जीवन में, कि जीवन में अगर संगीत है तो सब कुछ है, खुशी है, उमंग है और उम्मीद है। तो वो उम्मीद ये बैंड हमें देता है, हम मेंबर्स को देता है और हमारे हर सुनने वाले को देता है। तो ये जो अनुभव है हमारा 2015 से मैं जब से जुड़ी हूँ जया मैम के साथ में, हमारे बैंड के सभी मेंबरान के साथ में, तो वो बहुत ही अनोखा अनुभव रहा है और बहुत कुछ ऐसा हमने देखा है, लोगों से सुना है। जब हम बैंड में परफॉर्म करते हैं तो लगता है कि एक अच्छा काम करने के लिए अगर संगीत एक बहुत बड़ा हथियार हो सकता है, जैसे कि बहुत बड़े कवियों ने बहुत सारी ऐसी कविताएं लिखी और अलख जगाई लोगों के मन में, तो संगीत से एक ज्योत तो जलाई ही जा सकती है।
बैंड में जो मेरी शुरुआत हुई थी वो चिमटे से हुई थी और आज मैं सिंथेसाइज़र प्ले करती हूँ। तो आप ये खुद देख सकते हैं कि हम भी बहुत सारे चीज़ों में आगे बढ़ते हैं इस मेरी ज़िंदगी के बैंड से। अपने आप में भी बहुत पॉजिटिव चेंज लेकर आते हैं, तो हमारे लिए बैंड बहुत ज़्यादा खास है।
अभी आप बताएं अपने सबसे ओल्डेस्ट बैंड, ये जो आपको लगता है कि जो आप लोग के सॉन्ग्स होते हैं उसको जो लोग सुनते हैं उनके अंदर से कैसा फीडबैक मिलता है? क्योंकि ये ज़्यादातर वुमेन ओरिएंटेड सॉन्ग्स हैं, लेकिन जो सोसाइटी के एक पैट्रियार्कल सोसाइटी और मेन, उनका क्या इस पर रिस्पॉन्स रहता है?
देखिए, जो हमारे गाने हैं, जैसे मैम ने भी बोला कि ये हर महिला की एक कहानी है, तो हर महिला अपनी लाइफ को इससे कनेक्ट कर पाती है। और जब भी हम स्टेज से जब नीचे उतरते हैं तो जो भी महिलाएं वहाँ होती हैं वो जब आती हैं और कहती हैं कि आपका ये वाला गाना बहुत अच्छा लगा हमें, अच्छा ये वाले गाने के लिरिक्स वो खुद सुनाती हैं और कहती हैं कि ये जैसे लगता है कि मेरी ज़िंदगी से ही है। तो हमें एक और पायदान आगे बढ़ने का मोटिवेशन मिलता है कि नहीं, हमारे इस गाने से लोग बढ़ रहे हैं और आगे अपनी लाइफ में भी चेंज कर रहे हैं। एक इंसिडेंट है, एक छोटी सी लड़की थी तो वो भी हम लोग के पास आई और उसने बोला कि हमारे गांव में भी पढ़ाई के लिए थोड़ा कम लोगों को प्रेरित किया जाता है, लेकिन मैम आपके गाने सुन के मुझे लग रहा है कि मैं सबको अपने साथ पढ़ने के लिए स्कूल लेके जाऊंगी। तो ये सब जो छोटे छोटे रिएक्शन हैं, कुछ लोग बहुत भावुक हो जाते हैं गाना सुन के, तो ये रिएक्शन हमें अपने मंजिल की ओर और आगे बढ़ाते हैं।
हमने काफ़ी ज़्यादा चेंजेस खुद में महसूस किए हैं। सोसाइटी में तो हम चेंजेस ला ही रहे हैं, बट क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुद्दे होते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं तो जो सबने डिफरेंटली फेस की होती हैं, वो हम सब आपस में बांटते हैं, शेयर करते हैं, कुछ सीखते हैं उससे और उन्हें ही अपने गानों में उतारते हैं। तो बहुत सी चीज़ें हैं जो बदलाव खुद में महसूस किया है, पॉजिटिविटी, इतना कॉन्फिडेंस, गलत चीज़ों के लिए आवाज़ उठाना, तो ये सब डेफिनेटली कुछ चेंजेस हैं जो हम सब में आए हैं इतने टाइम में।